नमस्कार साथियों आप मिडलिस्ट कहिए या वेस्ट एशिया कहिए इस इलाके में हालिया दिनों में एक बहुत बड़ी घटना घटित हुई है ऐसी घटना जिसका आने वाले समय में इस इलाके में काफी असर पड़ने वाला है दो दुश्मन देश इरान और सौधी अरबिया जिनके बीच में पिछले साथ सालों से किसी भी तरह के डिपलोमेटिक संबंध नहीं थे उन दोनों देशों में दोबारा से दोस्ती की शुरुवात हो गई है 2016 में सौधी अरब में शिया कलेरिक शेख निमर को मौत की सजा सुना दी गई थी उसके बाद इरान में तेरान के अंदर सौधी अरब की MSC पर प्रदर्शन कारियों ने हमला कर दिया इरान के मसद शहर में स्थित सौधी कॉंसुलेट पे प्रतर्शनकारियों ने हमला कर दिया और उसके बाद दोनों देशों के बीच में डिपलोमेटिक संबंद पूरे तरीके से खतम हो गए थे और तनाव चरम पे पहुँच गया था साथ सालों के बाद दोबारा से दोनों देशों के बीच में एक दोस्ती की शुरुवात हुई है और सबसे मैतवपूर्ण बात ये सबसे हैरान करने वाली बात ये कि दोनों देशों की दोस्ती शुरू कराने में सबसे मैतवपूर्ण रोल निबाया है चाइना ने और इसी बात की वज़े से अमरीका अच्छा खासा प्रेशान और नाराज है क्योंकि आज तक मिडल इस्ट में जितने भी मैतपून फैसले होते थे उनमें सबसे इंपोर्टेंट रोल अमरीका ही प्ले करता था और इसी लिए हालिया समय में एक रिपोर्ट के अनुसार अमरीका की CIA के डारेक्टर विलियम वर्न्स ने सौधी अरब का दोरा किया और वहां के अधिकारियों और राजनेताओं को ये क्लियर संदेश दे दिया के इस प्रेजन्ट डेवलप्मेंट से अमरीका बिलकुल भी खुश नहीं है जो हालिया समय में सौधी अरब और इरान के बीच में समझोता हुआ इस समझोते पे जो हस्ताक्षर किये गए वो चीन की राजधानी बिजिंग में हुए और इस पूरे समझोते की पिक्चर में अमरीका कहीं भी दिखाई नहीं दिया साथ योई इस पूरे मामले के बारे में तीन बड़ी महतवपूर्ण चीज़े हैं जो आपको समझनी चाहिए पहली बात तो ये कि साओधी अरब और इरान में इतनी दुश्मनी क्यों है देशों ने दोबारा से एक दोस्ती की शुरुवात की है सबसे पहले ये समझते हैं कि इरान और साओधी अरब में आखिरकार दुश्मनी क्यों है सबसे पहला बड़ा फेक्टर है वो है कुरान की इंटर्प्रेटेशन को लेके साओधी अरब एक सुन्णी मैज़ॉरटी देश है और इरान एक शिया मैज़ॉरटी देश है शिया और सुन्णी कुरान की इंटर्प्रेटेशन अलग से करते हैं और इसलिए देखा होगा आपने दुनिया भर में शियाओं और सुनियों के बीच में काफी मतभेद है। इन दोनों देशों के बीच में दुश्मनी का एक अन्य कारण ये भी है कि 1989 में जब इरान के अंदर इसलामिक करांती हुई खुमैनी के नित्रतों में तो उसी समय से इरान ने पश्चिमी देशों और पश्चिमी देशों की सहेता करने वाले अरब देशों के खिलाफ एक बहुत आकरामक रुख अपनाया था और उसी समय से इरान और अन्य सुनि देशों के बीच में बड़े मतभेद चलते आ रहे हैं। आप हालिया समय में भी देखेंगे यदी तो जितनी भी कन्फिक्ट हुई मिडल इस्ट में उन सभी कन्फिक्ट में इरान और सौधी अरब ओपोजिट पार्टीज को सपोर्ट करती रही। चाहिए आप बात कर लीजिये सीरिया की या आप बात कर लीजिये यमन की। सीरिया में इरान पूरी ताकत से सीरिया के प्रेजिडेंट बशरल असद उरुन की फोज के साथ खड़ा रहा तो दूसरी तरफ सौधी अरबिया ने बशरल असद का विरोध कर रहे विद्रोईयों को पूर्ण तरीके से समर्थन दिया। यदि बात करें यमन की तो यमन में इरान हुथी विद्रोईयों के साथ खड़ा है तो दूसरी तरफ सौधी अरबिया ने हुथी विद्रोईयों के खिलाफ एक सैन्न अभियान चलाया और मनसूर अलहादी की गौवर्मेंट को दोबारा से एस्टेबिश करने का पूरा प् मशद हो चाए वो कुम हो वो सारे इरान में है और जो सुनियों के खासकर जो बड़े मैतपून स्थल है जिनको सभी मुसलमान मानते हैं चाए वो शिया हो चाए सुनी हो वो सौधी अरब के अंदर हैं चाए मक्का हो या मदीना हो तो इन वजों से पुराने समय से इन दोनो पड़ा जरूरी है कि इन दोनों देशों के बीच में साथ साल बाद आखिर दोबारा से दोस्ती की शुरुआत कैसे होगी। एक्सपर्ट सा कहना है कि पहले इरान की तरफ से साथी अरब को ये मैसेज भेजा गया कि वो बात शुरू करना चाहते हैं। लेकिन जब पहली बार साथी अरब के अधिकारियों के पास ये मैसेज गया तो साथी अरब ने बातचीत को सिरे से नकार दिया। क्योंकि उनको ये लगता था कि यमन के अंदर और अन्ने देशों के अंदर इरान अपनी इन्वाल्मेंट किसी भी कीमत पे कम नहीं करेगा। लेकिन बाद में इराक और ओमान ने मध्यस्तिता करी और इनकी मध्यस्तिता का काफी इसर पड़ा। इरान और सौधी अरब के अधिकारियों के बीच में कई राउंड की डिसकुशन्स ओमान और इराक में हुई। खासकर इराक के जो पहले परधानमंत्री रहे मुस्तिफा अल-खदीमी उन्होंने इस बादचीत को काफी आगे बढ़ाया क्योंकि वो एक ऐसे लिडर थे जिनके उपर इरान का भी विश्वास था जिनके उपर सौधी अरब का भी विश्वास था तो इसी लिए ओमान और इराक के परियासों से ये बादचीत इरान और सौधी अरब के बीच में आगे बढ़ी लेकिन अचानक से इराक के अंदर मुस्तफा अल-खदीमी की सरकार चली गई और नए परधानमंत्री आए जैसे इराक में नए परधानमंत्री आए उन्होंने मध्यस्तिता को लेके को सौधी अरब के दौरे पे गए तो वहां पे सौधी अरब ने ये पेशकश की कि चाइना एक इंपोर्टेंट रोल निभाए और सौधी अरब वे इरान के बीच में दोबारा से बादचीत शुरू कराए उसके बाद इरान के राश्टरपती का चीन का दौरा होता है और वह आपस में डिप्लोमेटिक संबंद शुरू करने के लेके कागजों पे हस्ताक्षर करते हैं और ये एलान करते हैं कि अगामी दो महिने में दोनों देश एक दूसरे देशों में अपने कॉंसुलेट और एमबैसी खोल लेंगे उसी के तहत अभी दो-तिन दिन पहले ये जैसे इरान और सौधी अरबिया ने दोबारा से दोस्ती की शुरुआत की हैं आखिर वो कौन से फैक्टर हैं जिनके कारण दो दुश्मन देश आपस में एक दूसरे के नजदीक आने को मजबूर हो गए सबसे पहले दी बात करें सौधी अरब की तो अब तक अमरीका एक बहुत महतवपूर्ण रोल प्ले करते आया है मिडल इस्ट के अंदर और खासकर सौधी अरबिया के लिए जितनी भी सिक्योरिटी गारंटीज रही है उन सभी सिक्योरिटी गारंटीज को निभाने का काम अमरीका ने बड़े सतर पे किया है एक तरीके से अमरीका ने सौधी अरब को सेन्य त्योर पे प्रोटेक्ट करने आकाम किया है लेकिन पिछले 5-6 सालों में जो गटनाए घटित हुई उनके कारण सौधी अरब का विश्वास अमरीका के उपर से कम होता चला गया चाया अरामको ओयल कॉर्परेशन पे यमन के हुथी विद्रोईयों ने मिजाईलों और ड्रोनों से हमला किया तो उसके बाद अमरीका ने वो सेन्य कदम नहीं उठाए जिनकी उमीद सौधी अरबिया कर रहा था सौधी अरब के रूलर्स ये सोच रहे थे कि हुथी विद्रोईयों ने सौधी अरब की सबसे बड़ी तेल कंपनी अरामको ओयल कॉर्परेशन पे हमला किया है तो इसके जवाब में अमरीका सीधे तौर पे सौधी अरब की मदद के लिए उतरेगा लेकिन अमरीका ने कोई मदद सीधे तौर पे नहीं की उसके बाद अभी हालिया जो अमरीकन प्रेजिडेंशल इलेक्शन थे उससे पहले जब डेमोक्रेट्स के जो बीडन परचार कर रहे थे तो वो बार-बार एक बात कह रहे थे कि सौधी अरब के एक पत्तरकार जमाल खशोग जी की तुर्की में जो हत्या की गई है उस विशे में वो सौधी अरब के रूलर मुहमद बिन सल्मान से तीखे सावाल पूछेंगे और उनको इंटरनेशनल लेवल पे अलग थलग कर देंगे जब जो बिडन राष्टरपती बने और उसके बाद वो सौधी अरबिया के दोरे पे गए तो वहाँ पे मुहमद बिन सल्मान ने जो बिडन के साथ वैसा वैवार नहीं किया जैसा वैवार सौधी अरब के रूलर्स अमरीका के पूरो प्रेजिडेंट्स के साथ करते आए इन वाल है और वो यदि राष्टरपती बने तो मुहमद बिन सल्मान को अलग थलक करने में कोई कसर नहीं छोडेंगे यही कारण है कि हालिया समय में जब अमरीका के राष्टरपती सौधी अरब के दोरे पे गए तो एरपोर्ट पर उनको वैलकम करने के लिए एक सिटी का गवर्नर आया वहीं दूसरी तरफ जब चाइना के राष्टरपती शिन पिंग सौधी अरब के दोरे पे गए तो खुद सौधी अरब के विदेश मंत्री उनको रिसीव करने के लिए वहाँ पे गए तो यह तमाम घटनाओं के कारण सौधी अरब अमरीका से दूर होता जा हालिया समय में जब अमरीका ने सौधी अरब वे अन्य ओपेक देशों पे दबाव डालने की कोशिश की कि वह ओयल प्रोडक्शन कम कर दें ताकि रशिया का ओयल सस्ता हो जाए रशिया को अलग थलक करने के लिए जब अमरीका की सरकार ने अमरीका के प्रेजिजेंट ने ओपेक देशों पे दबाव डालने का प्रियास किया तो ओपेक देशों में सबसे मितव पूर्ण देश सौधी अरबिया ने अमरीका के दबाव को मानने से स्पष्ट इनकार कर दिया और खुले तौर पे सौधी अरब ने एक निूट्रल रोल प्ले किया और मैं ये प्रतिबंदों को माना जो प्रतिबंद अमरीका वे पश्चमी देशों ने रशिया के उपर हालिया समय में लगाए है और इसके अलावे एक और महतवपूरून बात ये है सौधी अरब को ये लगता है कि चाइना और रशिया इरान पे ज़्यादा दबाव डालने में सक्षम है as compared to अमरीका क्योंकि अमरीका और इरान का हमेशा 36 का अंकड़ा रहा है अमरीका बेशक कितनी मजबूती से सौधी अरब के साथ खड़ा रहा हो लेकिन उसके बावजूद इरान ने सौधी अरब के खिलाफ अपनी एक्टिविटीज नहीं रोकी क्याए वो बात सीरिया की हो या वो बात यमन की हो सौधी अरब के रूलर्स को उनके एक्सपर्ट्स को ही लगता है कि आज के दिन इरान के उपर रशिया और चाइना का काफी दबाव है क्योंकि ये दोनों देश कहीं न कहीं इरान के साथ खड़े दिखते है और इरान इन दोनों देशों के साथ खड़े दिखता है 35 fighter jet included हैं जिसमें S-400 missile defense system है यह सारी चीजें इरान को देने का वादा किया है तो यह तमाम points के कारण सौधी अरब यह चाहता था कि वो इरान के साथ दोबारा से दोस्ती की शुरुआत करें इसके अलावा एक अन्य मैतकुरून बिंदू ये भी है कि सौधी अरब vision 2030 को लेके चल रहा है जिस विजन के तहत वो सौधी अरब को socially और economically काफी develop करना चाहता है सौधी अरब के rulers यह सोच रहे हैं कि आज जिस सौधी अरब की economy पूरे तरीके से oil industry पे dependent है तो oil industry से उसकी dependence कम की जाए घटाई जाए क्योंकि आने वाले समय में electric कारें आ रही है solar कारें आ रही है तो आने वाले समय में experts यह कह रहे हैं कि पूरी दुनिया की तेल पर निर्भरता कम होने वाली है और तेल धिरे-धिरे पूरी दुनिया में खतम भी हो रहा है तो सौधी अरब यह चाहता है कि वो अपनी economy को diversify करे और socially economy काफी मजबूती से आगे बढ़े और विजन 2030 को accomplish करने के लिए जरूरी है कि सौधी अरब में peace बनी रहे सौधी अरब और यमन के हुथी विद्रोईयों के बीच में जो जगड़ा पिछले 6-7 सालों से चल रहा है इस जगड़े के दौरान जहां एक तरफ सौधी अरब अपने advance weapons के जरिए हुथी विद्रोईयों पे हमला कर रहा है तो दूसरी सौधी अरब ये चाता है कि Vision 2030 को accomplish करने के लिए उसको पूरा करने के लिए सौधी अरब सबसे पहले peace को establish करें वहीं दूसरी तरफ यदि आप बात इरान की करें कि आखिर इरान ने ये दोस्ती की शुरुआत क्यों की आखिर ऐसे क्या points है जिनके करने इरान को दोस्ती के लिए मजबूर होना पड़ा सबसे पहला factor ये है कि 1989 में इरान के अंदर Islamic करांती के बाद से ही इरान में तमाम नेता ये कहते रहे है कि उनका सबसे मैतवपूर्ण agenda ये है कि Middle East के अंदर से अमरीका इसराइल और अन्य पश्चमी देशों की involvement को interference को बिलकुल कम किया जाए इरान के लीडर बार बार ये कहते आए हैं पिछले 44 सालों में कि उनका सबसे परमुख agenda ये है कि अमरीका जो interference कर रहा है Middle East के अंदर वो अमरीका की interference को पूरे तरीके से खतम कर देंगे तो जो ये एक deal हुई है जिसमें चाइना ने एक important role play किया है और चाइना और अमरीका के बीच में काफी टकराओ चल रहा है तो एक तरीके से चाइना और रशिया के कहने पे ये समझोता करके अमरीका ने मामाफ कीजेगा इरान ने एक ये कड़ा संदेश दिया है कि अब Middle East में अमरीका की नहीं चलेगी तो इरान कही ना कही इस deal के माध्यम से अपने उस agenda को complete करना चारा है जिस agenda के तहट उनका target ये रहा है कि Middle East के अंदर से अमरीका, इसराइल वे अन्य पश्चमी देशों की involvement और interference कम की जाए दूसरा ये बड़ा कारण ये रहा है कि इरान हालिया समय में आर्थिक समस्याओं से बड़े पैमाने पे जूज रहा है और एक कुर्दिश लड़की माशा अमीन की पुलिस कस्टिडी में हत्या के बाद से खास कर से ये आर्थिक मुद्दों पे और सामाजिक मुद्दों पे मिलके इरान में बड़े पैमाने पे परदर्शन हो रहे है जिससे इरान की सरकार इरान की ruling elite कही ना कहीं डरी हुई है कहीं इरान में एक बड़े पैमाने पे क्रांती ना हो जाए कभी बड़े पैमाने पे जनता सड़कों पे ना उतराए तो इसलिए अपने आर्थिक हालात को सुधारने के लिए इरान ने साओधी अरग के साथ दोस्ति की शुरुआत की है पहले इरान को ये उम्मीद थी कि जो billion की सरकार बनने के बाद से अमरीका दोबारा से 2015 वाली nuclear deal की शुरुआत करेगा लेकिन इतना लंबा समय भी जाने के बावजूद भी अमरीका ने उस nuclear deal को रिवाईव करने के लिए कोई interest नहीं दिखाया और आज भी इरान के उपर अमरीका वे अन्य पश्चिमी देशों ने कड़े परतीबंद लगाए हुए है तो अपने आर्थिक हालात को सुधारने के लिए जो internal conflict बनी हुए इरान के अंदर उस चीज को सोट आउट करने के लिए इरान ने साओधी अरब के साथ दोस्ती की आज के दिन इरान में सभी चीजों के दाम आसमान चूरे हैं महंगाई बहुत ज़्यादा महंगाई चरम पे हैं इरान की जो currency है वो पूरे तरीके से अन्य currency के मुकाबले में devalueit हो चुकी है तो यह economic factor एक बड़ा factor रहा है दोबारा से एक दोस्ती की दोबारा से diplomatic संबंद शुरू करने के पीछे एक अन्य factor साथियों ये भी है कि इरान बार-बार ये कह रहा है कि इरान के अंदर जो protest हो रहे हैं उन protest को भढ़काने में एक सबसे बड़ा रोले प्ले कर रहा है एक news channel एक फार्सी news channel जिसकी website English में भी है जिसका नाम है इरान international और इरान का अरोप ये है कि इरान international के पीछे साथी अरब की intelligence agency है और साथी अरब की funding से ही इरान international चल रहा है जिसका एक बड़ा headquarter इंगलेंड की लंदन में भी है तो इस पूरी बातचीत के दौरान इरान ने बार-बार साथी अरब से कहा ये वो इरान international की funding को बंद करें क्योंकि इरान international के कारण जो इरान के अंदर प्रोटेस्ट बढ़ रहे हैं बार-बार उससे इरान का ruling elite काफी डरा हुआ है तो चाइना और परदे के पीछे रशिया की involvement के कारण दोबारा से इरान और साथी अरब के बीच में दोस्ती की शुरुआत हुई है जिन दोनों देशों के बीच में पिछले साथ सालों से diplomatic संबंध पूरे तरीके से खतम हो चुके थे तो सातियों आज हमने आपको बिलकुल सरल भाशा में ये बताया कि आखिर वो क्या factors हैं जिनके कारण इरान और साथी अरब के बीच में दोस्ती की शुरुआत हुई है इन दोनों देशों के बीच में दुश्मनी के क्या कारण है और ये बाच्चित हुई कैसे अब देखना ये है कि आने वाले समय में इस दोस्ती का क्या असर पड़ता है और क्या ये दोस्ती उसी गंबीरता से चल पाएगी जिस गंबीरता से इस दोस्ती की शुरुआत हुई है क्या इरान और सौधी अरब एक दूसरे के इंटरनल मामलों में हस्तक शेप करना बंद कर देंगे क्या इरान और सौधी अरब एक दूसरे के खिलाफ प्रॉक्सी युद छेड़ना खतम कर देंगे रोक देंगे ये आने वाला समय बताएगा लेकिन अभी जो शुरुआत है वो प्रॉमिसिंग लग रही है तो कि हालिया समय में सीरिया के फॉरण मिनिस्टर ने सौधी अरब का दौरा किया और सौधी अरब दोबारा से अन्ने मुसलिम देशों के साथ अन्ने अरब देशों के साथ ये बातचीत कर रहा है अन्ने अरब देशों को ये कन्विंस करना ही कोशिश कर रहा है कि सीरिया को दोबारा से अरब लीग में शामिल कर लिया जाए और यदि सौधी अरब और इरान के बीच में गंभीरता पूरवक ये दोस्ति की शुरुआत हो जाती है तो अमरीका, पश्चिमी देशों और इसराइल के लिए मिडल इस्ट की कैलकुलेशन, मिडल इस्ट की इक्वेशन काफी हद तक बदल जाएंगी एक अन्ने चीज में तकुन समझने की ये भी है कि चाया आज रशिया हो या फिर चाइना हो काफी हद तक इरान और सौधी अरब के उपर इनका काफी लिवरेज है हथियार भी ये सप्लाई कर रहे हैं सौधी अरब और इरान को और एकनॉमिक तोर पे भी ये दोनों देश इरान और सौधी अरब को काफी सपोर्ट कर रहे हैं तो साथियों आज हमने आपको सारी चीज़ें डिटेल में बताई यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को दिख से दिख शेयर कीजिएगा ताकि ऐसी चीज़े हम आपको और आसानी से बता सकें बहुत बहुत धन्यवाद